Hello friends, welcome you all on healthy cooking. पालक का सीजन है, हेल्दी वेज है, क्यों ना पालक पनीर बनाया जाए और लाजवाब सब्जी को खाया जाए। आज इस रेसिपी को आप मेरे ढंग से बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। 250 ग्राम पालक को धोकर में डालकर एक विसिल लगा लिया और फिर उसे हैंड ग्राइंडर से पीस लिया है। उसमें एक चम्मच दही डाल दिया है ताकि हमारा सुंदर सा कलर आए। नमक भी बॉयल करते समय ही डाल देना है। अब पनीर के पीसेस को नॉन स्टिक पैन में आधा चम्मच घी डाल करके इन्हें थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लिया है और बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, सब थोड़ा सा गोल्डन हो जाए और ये हम पालक में डालकर जब चलाएं तो ये पनीर टूटे नहीं। एक चम्मच घी नॉन स्टिक पैन में डाल करके जिंजर गार्लिक बारीक कट करके डाला है। पहले एक चम्मच जीरा भी डाल लिया था और फिर जब इसके फ्राई हो गया तो टमाटर डाला है, हरी मिर्च डाली है और जब ये मसाला अच्छे से फ्राई हो गया तो हमने इसमें पिसा हुआ पालक डाल दिया है और इसे पकाना है। ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालने हैं ताकि पालक का टेस्ट आ सके। हमारा यमी पालक पनीर तैयार है। मेरे ढंग से पालक पनीर बनाएं, खाएं और कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब Healthy Cooking.